असलाम लेकूम फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब अच्छे से होंगे खेरियास से होंगे अपना ख्याल रख रहे होंगे तो किदर जारे है दुहान हम लोग कुमने कहां सन सन है क्या अपने गॉगल्स लगाया हुआ है किसका गॉगल्स है ये ममा का है साइड से दिखाओ ऐसे ओक ऐसे टर्न करो पेज उदर देखो विंडो की तरफ देखो एक तब विंडो की तरफ देखने लगे है जाएद कहां जा रहे है हम लोग खुमने सिश्मा लगाय हुए है हो अच्छा अच्छा है कैसे तूटा कल तो अच्छा था जब मैं उठाए है ना फैसी तूटने लगा चलो कोई बात ने लगा लो ठीक है पपा इसको फिक्स कर देंगे ना फिक्स नहीं हो सटे जोहान कितने अच्छा से बैठा देखो ममा का जश्मा लगा के देखो ममा को अच्छा नहीं जबते हैं ममा को न्यू चिश्मा जबते हैं ओके ठीक ही हम लोग न्यू बाला ले ले हैं ममा का पर सम्टाइम्स यूज कर सकते हैं सम्टाइम्स यूज कर सकते हैं यूज कर सकते हैं यूज कर सकते हैं यूज कर सकते हैं और हम लोग को शार्जा जाना था क्योंकि पर्दे लेने थे तो शार्जा रोला तो हम लोग शार्जा के लिए निकल गए हैं मगर वहां पर आके देखा तो बहुत सारी दुकाने बन थी और यह उपन मार्केट है एक दम इंडिया वाला फील आता है यहां पे आने के बाद त तो एक दो अजान का टाइम हो रहा था जब हम लोग पहुचे तो कुछ साड़े पांच हो रहे थे साड़े पांच पॉर्ने छे के करीब हो रहे थे अजान का टाइम हो रहा था तो फिर इसलिए सारे दुकाने बनती हो सारे देखिए मेरे हस्बेंड उस साइड गए उन्हो रोज़दार बैठे हुए थे तो उन्होंने अपने मोबाइल से ये वीडियो बना लिया सब देखिए रोजे के लिए बैठे हैं दुआ कर रहे हैं और दुकाने एकदम खा लिए बहां से नहीं लेना था और छे सब अच्छे हो रहे थे तो इसलिए कोई भी नीट था सब रोजे के लिए चले गए थे दुकाने भी एकदम खाली थी मगर पर्दो के कलेक्शन अच्छे थे और ये देखिए मेरे हजबन गए उस साइड वो भी बिरियानी लेकर आ गए दो प सनाटा हो गया है वरना इतना ट्राफिक होता है इस रोट पर बहुत ज़्यादा पब्लिक बहुत ज़्यादा रश होता है क्योंकि मार्केट प्लेस है तो फिर हम लोग ने सोचा कि अब ये रेस्टरून ही जाएंगे तो कार में ही कर लेंगे अब इफतार ये रेखिए दो प्लेट ये बिर्यानी दिये हैं तो हम लोग ने बिर्यानी खाई, समूसे खाई, धही चाट खाई और बच्चों के लिए हम लोग के लिए जूस ले आये थे और लबन भी ले आये थे तो इस तरह से हुआ हमारा आज का इफतार कार पर कार में बैठके इसका भी मज़ा लगी एक डिफरन टाइप का इफता है आज हमारा ट्राफिक के वज़े से हम लोग लेड पहुचे शाड़ा तो हम लोग को बिर्यानी मिल गई तो हर टाइम ऐसा होता है कि कब्भी भी ऐसा हुआ नहीं है अल्ला का शुकर है अल्हम्दलिल्ला दुबाई में जब से है कि हम लोग को कुछ मलब रोजी के टाइम पर कुछ नह कि मैं किधर जाती फिर मैं आई शॉप्स ओपन होने लगी थोड़ा सा ये देखिए लेडिस के कपड़ों का भी कलेक्शन है वो थान वाले जो कपड़े होते है न इसको स्टिच कराना होता है वो सब अच्छे कलेक्शन थे मगर फिर मैंने लिया नहीं मैंने कभी मैं और फिर देखी चादर बेडशीट के कितने सारे कलेक्शन है सब बच्चों का कलेक्शन है तो लास्ट राइम मैं ब्लू वाला ले चुकी हूँ जाइद के लिए कार वाला तो जाइद अभी बोल रहा था कि मैं को न्यू चाहिए अपना बेडशीट तो मैंने बोला है इस बहुत अच्छी चादरे मिल जाती है और यह लोग स्टिच करके वह देते हैं पिलो कवर्स वगेरा बेडशीट के साइद का भी फोल्ड कर देते हैं तो देखिए कितने सारे बेडशीट लगे हुए हैं यहां पर और यह देखिए यह बहुत प्यारी लगी बहुत ही क्यू अच्छे नहीं हैं अच्छे नहीं हैं अगर ठीक हैं ओके हैं तो मैंने सचा थुला सा वीडियो में आलू लोग निकल रहे हैं अब यहां से रोला से और यह देखिए यह हैं टिक टॉक फेमर्स गन्ने का जूस इन्होंने देखा था कहीं टिक टॉक में कहां देखा था पताईए इसके बारे में अच्छा टिक टॉक अच्छा वोई शो जूस बहुत फेमस तो गन्ने का जूस बोले जाए घुस बोलता है कि अगर अंदर निकाले थे वो लोग अच्छा है एक दम फ्रेश है ठंडा रहा है तो पीने में बहुत ही मज़ा आ रहा है अब यह अबचे एक ज्यूस पी चूके है उन्हा वाला मगर इनको मज़ा आ ग कैसे जी थोड़ा हुमालियन सोल्ट काला नमक आए था था तराबी का तुमें मस्जिद आगी वह मश्चीज़ आपको दिखाया तभी आपको तो ये देखिए थोड़ा सजो में इंटर्व हुए थी मैं थोड़ा सा स्टर्ड करी थी क्योंकि नमाज स्टर्ड करें चुकी थी अब नमाज बगेरा हो गई है तरावी भी मैंने पढ़ डिया अलहमदुलिल्ला इस रमदान में मैं पहली बार मस्जिद जा कि तरावी पढ़ियों में कोई इतना अच्छा लगए इतना सुकून मिला और वो जो बिंदिर में दुआय कर रहे थे तो बहुत ही एक्टम इमोशनल हो गई थी तो देखिए किने सारे लेडिस निकल रहे थे इसके बाद हम लोग निकल गए हम लोग को थोड़ा टेबल रनर लेना था अच्छली उस दिन हम लोग गए थे वहां पर gift market में basically table runner लेने के लिए मगर वहां पर table covers थे table runner नहीं था तो हम लोग ने सचा हों बॉक्स में आके चेक कर लेते हैं तो हम लोग हों बॉक्स में आ गए हैं तो ये देखिए हों बॉक्स में भी सब रमदान में यहां प इतनी रौनक रहती हैं हर जगे न्यू कलेक्शन सेल ओफर सब जगे चलते रहते हैं और बहुत अच्छा अच्छा कलेक्शन आया होता है बेसिकली फरनीचर पर क्रोकरी पर क्योंकि रमजान में इतनी दावते होती ना दिखिए इस बार यह मैं आई तो यह न्यू दिखा है ऐसा त्री टेयर का और टेबल्स वगेरा देखिए सोफा सब न्यू है क्योंकि बहुत सारे अरबी लास्ट वीडियो में बदा चुकी हूँ जैसे हम लोग भी चेंज करते हैं बहुत सारे अरबी जादा तर लोग अपने घर का फरनीचर चेंज करते हैं अपने घर का सेट अप चेंज करते हैं पैंट चेंज करते हैं वाल पिपर लगवाते हैं तो इसले बहुत ही जादा रश रहता है तो जस्त अरवी खतम हुई है तो हम लोग अधर की तरह आगे हैं यह बहुत ही क्यूट लग रहा था में को डाइनिंग टेबल और डाइनिंग टेबल की ऊपर जिस तरह से डेकोरेशन किया हुआ था वो और भी ज्यादा उस पर चार शांद लगा रहा था तो देखे हर जगे उसका प्राइस लिस्स लिखा हुआ है और सेल ओफर डाला हुआ है रिकलाइनर सोफा हम लोग दो यूज करते हैं रिकलाइनर सोफा हम लोग के घर में है और तो बस बच्चे भी थोड़ा सदेख रहते बच्चे भी देखते हैं और फिर बाद में जोए करते हैं गर चलिए घर चलिए तो मैं यह सब तो मुझे कुछ लेना नहीं था मगर मैंने इते के हजबन सोफा बेट देख रहे हैं उनको नया कुछ स्टाइल दिखा तो कहने लग हैं जिससे आप सोफा बना सकते हैं और रात में इसको बेड बना सकते हैं अगर कोई गेस्ट आए या फिर खुद भी अगर सोना है तो इस तरह से इसको कर सकते हैं और तो बस अगर हजबन को थोड़ा देखने में उनको अच्छा लग रहा था तो मैं ने सूच है कि मैं शूट कर लूँ वैसे तो लेना नहीं था मगर आप लोग को दिखाने के लिए मैंने कलेक्शन वहां का शूट किया और कितने अच्छे अच्छे कलेक्शन है अच्छे अच्छे कलर और फिर हम लोग वहां से निकल के होम सेंटर की तरफ जा रहे हैं क्योंकि मैं जो टेबल रणर चाहिए था उनके लोग के पास भी लास्ट रही मैंने देखा था जब मुझे नहीं चाहिए था तब बहुत अच्छा उनके पास डिजाइन था और अभी जब चाहिए तो वह मुझे पसंद नहीं आया फैब्रिक भी मोटा वाला था तो फिर नहीं लिया और हम लोग ने मैट्रस प्रोट यह देखे तारे डेकोरेशन के आइटम्स लगे हुए हैं और इतने खुबसूरत इतने डेलिकेट और इतने अच्छे रहते हैं बच्चे जाए जोहां नोनों ट्रॉली लेगे रन कर रहे थे मुझे डरी लग रहा था कहीं कुछ गिर के तूट नहीं जाए तो इतने अच् हैं तो और भी ज्यादा न्यू न्यू कलेक्शन आए हैं आप लोग देख सकते हैं अच्छा है जाए देखे मिल गया है हम लोग को टेबल रनर और इसी तरह का मुझे चाहिए था तो एक सिलवर है और एक गोल्डेन में हैं तो मैं हस्बिन को भी पूछ रही हूं सिलवर लूँ क्या गोल्डेन लूँ तो उन्होंने बोला सिलवर ले लो तो हम लोग ने सिल निगलते निगलते आप देखिए यहां के खुबसूर्थी देखिए बस यहां पर आओ और देखते ही रहो कि ते अच्छे यहां पर चीजे कलेक्शन रहते हैं बहुत अच्छा लगता है आई सूधिंग लगता है एकदम देखकर यह दुबाई का ट्रेडिशन है योई का अरब्स लोगों का कि वो लोग हर जगे गहवा रखते हैं अरबिक कॉफी अरबिक गहवा और खजूर भी रखते हैं और सब के लिए रहता है बहुत सारी जगों में हम लोग जब जाते हैं तो वो रखा होता है इसे पूछना नहीं पड़ता है बस ले लो या कोई सर्फ के लिए भी खड़ा नहीं होता है कभी कभी कहीं कोई सर्फ करता है और देखिए हम लोग मेरे हजबन को तो बहुत पसंद है तो हम लोग ने ले लिया गहवा और खजूर मेरे पास था ही तो इसको खाते हैं खजूर के साथ पहले खज और उनफॉचिनिटली हजबेन हम लोगी कार खराब हो गई है और स्टार्ट नहीं हो रही है तो हजबेन खोल के देख रहे हैं क्या प्रॉब्लम हो गया क्या इश्यू हो गया है शायद बैटरी का कुछ वायर कहीं से निकल गया है घर आ गए है वापस बच्चों को सुला दि था तो यह नेम स्लिप में मैं गिफ्ट मार्केट से दिन लाई थी आप लोगो दिखाना पूल गई थी तो देखिए फ्रेंच वागेरा भी है इस बार इनको ग्रेड वन में तो मैं नेम स्लिप लगा के नाम वागेरा इनका लिख दूँगी ताकि टाइम टेबल के हिसाब से जब जो सब्जेक मांगे टीचर वो मैं भेज दूँ तो वो ही चल रहा है नेरा अराम से सुकून से सब काम हो रहा है बच्चे सो गए है तो हस्बेन अपना काम कर रहे हैं और मैं अपना काम कर रही थी और मैं नाम लिख रही हूँ उसके और देखिए मैं नाम लिख रह जालके और फिर दूसरा नेमस्लिप लगा के और वापस से नाम लिखा हो जाती है ना और यह सब करने से मतलब कवर चलाना और नेमस्लिप लगाना नाम लिखना अपना बच्पनी आदो आ गया कितना एक्साइटमेंट होता था हुजबन रिकॉर्ड कर रहे और टाइम दिखा झालक बच्पनी कितने एकिता कि अएगा कि ढने रहे खिर कितनी आईटमेंट हो तेन व 수도 सेमा आद़िए हो जऑखा है. खुर्सता हुबन राव झालके बच्पनी in